नमस्कार दोस्तों, नमस्कार। मेरे साथ वैभव भी बैठे हैं, आपका भी स्वागत है वैभव जी। कुछ सालों से ZENOGA पढ़ा रहा हूँ यूट्यूब पे, और उसमें हम लोगों ने बहुत सी ऐसी बातें की हैं जिसमें लोगों को लगने लगा कि वो लोग मरने के बाद अपने लव्ड वन से बातें कर सकते हैं, कि अगर कोई मर जाता है तो उसे हम बात कर सकते हैं। पिछले दो तीन साल में तकरीबन हज़ार दो हज़ार लोगों ने मुझे कांटेक्ट करने की कोशिश की कि प्लीज़ मुझे एक बार बात करा दीजिए। इस तरह की चीज़ कोशिश न करें। ऐसी चीज़ें पॉसिबल हैं लेकिन बहुत ख़तरनाक हैं। जो मर गया है उसके लिए नहीं, जो भी ज़िंदा है फिज़िकली उसके लिए, आपके लिए। हमारा mind उन लोगों से कांटेक्ट करने के लिए बना ही नहीं है जो लोग इस शरीर को छोड़ के जा चुके हैं। ये ब्रेन किसी और चीज़ के लिए बना है। मैं उसी के बारे में आज थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। अगर आप अपने लव्ड वन से जो कि इस शरीर को छोड़ के जा चुके हैं उनसे प्यार करते हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा इस लाइफ को डेडिकेट करिए इस विज्ञान को समझने के लिए, जिसको मैं कहता हूँ ZENYOGA. और ये एग्जैक्टली ZENYOGA क्या है? ये एक तरह से हम कह सकते हैं योग है, योग। लेकिन जब हम योग कहते हैं तो हमारे आँख के सामने ढेर सारी एक्सरसाइजेस घूमती हैं, लेकिन वो योग नहीं है। आज मैं मेनली तीन चीज़ें आपसे बात करना चाहता हूँ। सबसे पहली, योग या ZENYOGA क्या चीज़ करने की कोशिश करती है, अगर आप उसको फॉलो करते हैं तो आपको क्या मिलेगा। दूसरा, कि आप कैसे ZENYOGA की प्रैक्टिसेस शुरू कर सकते हैं। और तीसरा, क्यों आपको कोई स्पेसिफिक टाइप की प्रैक्टिस या पढ़ाई करनी चाहिए ताकि आप अपने आप को डेवलप कर सकें। सबसे पहला कि ZENYOGA क्या प्रॉमिस करती है, दूसरा कैसे आप इसको कर सकते हैं, और तीसरा क्यों आपको ZENYOGA जैसी पढ़ाई करनी चाहिए। बायोलॉजी में एक टर्म होता है एवोल्यूशन। जानते हैं क्या होता है एवोल्यूशन?
इवॉल्व करना मतलब अभी किसी दूसरी पोजीशन में कहीं और पहुँचना।
हाँ, बहुत छोटे लेवल पे हम सब, बहुत छोटे लेवल पे हम सब डेवलप करते हैं। एक छोटा बच्चा कंफ्यूज होता है, फिर चलना फिरना, फिर समझदार होना, फिर पढ़ाई करना, फिर कमाना, फिर परिवार को पालना और फिर देश को पालने का प्रोसेस सीख लेता है। इसको, इसको एग्जैक्टली आप एवोल्यूशन नहीं कहेंगे, बट ये डेवलपमेंट है। दुनिया की सारी स्क्रिप्चर्स ये मानती हैं कि इंसान बना इसलिए है ताकि वो इवॉल्व कर सके। योग के हिसाब से इंसान अगर योग की प्रैक्टिसेस को समझ ले, और खाली एक्सरसाइजेज नहीं, व्यायाम नहीं, अगर योग की सारी की सारी प्रैक्टिसेस को समझ ले, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, तो कोई भी इंसान केवल एक लाइफ में या बहुत कम लाइफ्स में वो एवोल्यूशन हासिल कर सकता है जो किसी भी ग्रेट स्पिरिचुअल टीचर के साथ हुई है। और अगर आप नहीं करते हैं इस प्रैक्टिस को, तो आप बाकियों की तरह जन्मों जन्मों तक सफ़र करते रहेंगे। यहाँ पर मैं थोड़ी सी बात आप लोगों को रोक करके चाहता हूँ, इसके ऊपर सोचिए आप। जब आप किसी ग्रेट इंसान को देखते हैं, कृष्ण को देखते हैं, राम को देखते हैं, उसकी चमत्कारी शक्तियाँ ताकत नहीं है। उसकी ताकत है कि वो कभी सफ़र नहीं करता, वो कभी दुखी नहीं होता। हम और आप इन लोगों से, देवताओं से, ऋषि मुनियों से या जिनकी हम पूजा करते हैं उनसे अलग ऐसे हैं कि हमारे पास एक शरीर है जो बीमार होता है, जिसको दर्द होता है और जो मरता है। ये फ्यूचर इन ऋषि मुनियों की नहीं होती, उनकी कभी डेथ नहीं होती, और क्योंकि उनके पास कोई शरीर की उनको ज़रूरत नहीं पड़ती। तो सबसे पहली बात, ZENYOGA क्या प्रॉमिस करता है कि आपको हमेशा हमेशा के लिए इस फिजिकल बॉडी से फ्रीडम मिल सकती है, लेकिन आप फिर भी ज़िंदा रहेंगे। क्योंकि बहुत बार हम लोगों को लगता है कि अगर शरीर छोड़ दिया तो हमारा एग्जिस्टेंस ही ख़त्म हो जाएगा। आप ज़िंदा रहेंगे बिना शरीर के। ये एक बहुत ही एडवांस्ड स्टेज की ग्रोथ है। अब दूसरी बात कि ZENYOGA या योग ये कैसे करती है, आप कैसे इस चीज़ को सीख सकते हैं। ZENYOGA का मेन काम है आपके mind को कंसंट्रेट करा पाना। ZENYOGA का मेन काम है आपके mind को कंसंट्रेट करा पाना, ताकि आप किसी एक जगह पर अपने दिमाग को लगाकर उस काम को हासिल कर सकें। फिलहाल जो हमारे mind की स्टेट है वो डिस्ट्रैक्टेड mind है, वो नॉन कॉन्सेंट्रेटेड mind है। और कैसे कराती है ZENYOGA इस चीज़ को? एक गहरी समझ प्रोड्यूस करके। अभी हम अपने mind को समझते नहीं हैं। मैं जब पहली बार ZENYOGA से मिला था तो मुझे पहली बार पता चला कि मेरा mind एक नहीं मल्टीपल है। मेरे ही mind में सोचने वाला अलग पार्ट है, महसूस करने वाला, फील करने वाला अलग पार्ट है, सेक्सुअलिटी का और हैबिट्स का अलग हिस्सा है। जैसे ही मुझे ये बात पता चली कि मेरे मन के अंदर में तीन अलग अलग पार्ट्स हैं, उसी मोमेंट से मेरा कंसंट्रेशन बढ़ना शुरू हो गया। पहले मुझे दिक्कत होती थी, मैं किसी को प्रॉमिस कर देता था, बाद में उस प्रॉमिस को तोड़ देता था। मैं अपने आप को सुबह उठाने के लिए अलार्म लगाता था, कस्में खाता था और बाद में सुबह उठ करके गिल्ट से भर जाता था कि हाय राम, मैंने क्यों नहीं किया। लेकिन ZENYOGA के मिलने के बाद, समझ में आने के बाद मुझे समझ में आया कि मेरा एक mind है वो डिसाइड करता है कि मुझे सुबह उठना है, लेकिन मेरा दूसरा mind है जो मुझे सुबह उठने से रोकता है। तो ये दोनों आपस में अलग अलग हैं।
और ये दोनों आपस में एक दूसरे को समझते नहीं हैं। ये हमारा अभी एक अलग अलग क्या है मैं बताऊंगा, बट इन दोनों की आपस में Communication होने की ज़रूरत है। तो जैसे ही आप अपने mind के स्ट्रक्चर को समझते हैं तो ये ऐसा है जैसे कि आप अपनी उंगलियों को समझते हैं। बच्चों को जैसे पेंसिल दी जाती है हाथ से लिखने के लिए, ऐसे ही आपके ब्रेन के तीन अलग अलग उंगलियां हैं, ऐसे समझिए एक्सटेंशंस हैं, और उनको कैसे यूज़ करना है वो आप सीख पाते हैं। और उसी के ज़रिए आप अपने mind को कॉन्सेंट्रेट करते हैं वहाँ जहाँ सबसे सबसे ज़रूरी है। आप अपने mind को कॉन्सेंट्रेट करते हैं वहाँ जिसमें से आपको सबसे तेज़ रिजल्ट आता है। अभी अभी इस चीज़ को बहुत गहरे से समझना है कि हमारा mind क्या है और कैसे इसको हम यूज़ कर सकते हैं कॉन्सेंट्रेट करने के लिए। तीसरी बात, क्यों ज़रूरत है हमको अपने mind को कॉन्सेंट्रेट कराने की? इतना सब झंझट क्यों, इतनी पढ़ाई क्यों? क्योंकि हमारा mind का स्ट्रक्चर ऐसा है कि उसका एक पार्ट तो शरीर का पार्ट है, बॉडी का पार्ट है, और वो बॉडी के साथ परफेक्टली काम कर रहा है, हमारे हार्ट को बीट करा रहा है, खाने को पचा रहा है। उसको हम लोग बोलते हैं ZENOGA में सेक्शन वन, और उसी में एक और पार्ट होता है सेक्शन टू ए। सेक्शन वन और सेक्शन टू ए दोनों मिलकर के हमारे शरीर को बहुत सीमलेसली, परफेक्टली, ऑटोमेटिकली चला रहे हैं। और उसके बाद इससे एकदम अलग एडवांस्ड स्ट्रक्चर है, लेकिन वहाँ पर भी जान नहीं है, वहाँ पर कोई इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी नहीं होती। हमारे ही ब्रेन में सेक्शन टू बी, थ्री और फोर, ये इंसानों के ब्रेन में इसका स्ट्रक्चर बना हुआ है। ऐसे समझ के चलिए कि जैसे कोई गाड़ी रखी हुई है या कोई ट्यूबलाइट रखी हुई है, लेकिन वहाँ बिजली नहीं जाती, इसलिए वो काम नहीं करता। और सेक्शन टू बी, थ्री और फोर, इसका काम है advanced meditation, advanced practices of life. इसमें सारी मिस्टिकल प्रैक्टिसेस आती हैं। और लास्ट में अगर कृष्ण जैसे लोग कहते हैं कि मैं ही आत्मन हूँ, तो उसको भी एक्सपीरियंस कर पाने का, उसको जी पाने का तरीका सेक्शन टू बी, थ्री और फोर है। ये सारी बातें सुनने में अच्छी लगती हैं, लेकिन इम्पॉसिबल सी लगती हैं। लेकिन जैसे आज मैं एक भाई साहब से कह रहा था, ZENYOGA कीर्तन की तरह मत सुनिएगा आप। जैसे लोग भजन कीर्तन लगा देते हैं और सुनते सोचते हैं चलो राम नाम का जप हो जाएगा और कान में आवाज़ जाएगी और मैं इवॉल्व हो जाऊंगा। नहीं, आपको इन टीचिंग्स के ज़रिए, इन बातचीत के ज़रिए अपने ब्रेन को कॉन्सेंट्रेट कराना होगा। जैसे छोटे बच्चे को जब आप भाषा सिखाते हैं, मैथ सिखाते हैं, इनफैक्ट जब आप मैथमेटिक्स सिखाते हैं तो आप उसको एक तरह से कंसंट्रेशन करना ही सिखाते हैं। आप उससे कहते हैं एक डंडी मतलब वन, और जब आप उसको बोलते हैं वन प्लस वन, तो उसका mind उस समय केवल गिनती पे कॉन्सेंट्रेट कर रहा है। इसलिए जब तक वो मैथमेटिक्स करता है या कोई चीज़ को पढ़ करके याद करता है तो उसका mind थक जाता है। कॉन्सेंट्रेट करते समय आपका mind थक जाता है। इसलिए ये साइंस जो हम पढ़ेंगे आपस में ZENYOGA की, वो बच्चों का खेल नहीं होगा। ये कीर्तन नहीं होगा कि आप मंदिर में भगवान के सामने डांस कर रहे हैं और आपका उद्धार हो गया। ये एक एक कदम चलना होगा, अपनी एवोल्यूशन को खुद क्रिएट करना होगा। इसमें मैं आपके साथ हूँ। आई होप आपको तीनों बातें समझ में आ गई हैं। सबसे पहली बात, ZENYOGA है एक प्रॉमिस एवोल्यूशन का, जो दूसरों को करोड़ों साल में या करोड़ों जन्मों में होगी, आपको एक ही जन्म में हो सकती है। दूसरा, ZENYOGA कराती क्या है? आपको कॉन्सेंट्रेट कराती है through better understanding of brain और mind. और तीसरा, क्यों? क्योंकि आप ही के ब्रेन में एक ऐसा पार्ट है जो एनिमलिस्टिक है, जो जानवरी है, और दूसरा पार्ट है जो मिस्टिकल है, जो आत्मिक है, जो गॉडली है। उसको एक्टिवेट करने के लिए आपको ये सब पढ़ाई करनी होगी। तो अगर आपको लगता है दोस्तों इस नॉलेज में आपका इंटरेस्ट है, डीप इंटरेस्ट है, तो आप मेरे साथ चल सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों से शेयर करिए। कमेंट करके बताइए कि आप इन टाइप की वीडियोस में इंटरेस्टेड हैं तो मैं इसे कंटिन्यू करूं। ठीक है, थैंक यू.